हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे हैं और आप सबके एग्जाम की तैयारी अब ऑलमोस्ट हो ही चुकी होगी। और ये वीडियो मैं आपके लिए सिर्फ एक बार लेकर आया हूं ताकि आप लास्ट पॉइंट पर अपना एग्जाम का Pattern अच्छे से समझ कर जाएं। आपको अपना पेपर कैसा आने वाला है आपको पता होना चाहिए। ऑल्दो इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाई थी पहले जब हमने अपने पास एमटीपी रिलीज किए थे ICAI ने उस वक्त पर, लेकिन मैं चाहता हूं कि एक बार फिर से आपकी नॉलेज में डाल दिया जाए कि आपका पेपर कैसा आपको दिखने वाला है 3 तारीख के दिन, आपको पता होना चाहिए। तो मई 24 ADVANCE ACCOUNTS का एग्जाम का पेपर, जो एग्जाम का पेपर होने वाला है आपका CA INTER के लिए, उसका पेपर Pattern कैसा होगा, वो दो पार्ट में पेपर आने वाला है। पहला पार्ट आपका एमसीक्यू का होगा 30 मार्क्स का, और दूसरा पार्ट आपका सब्जेक्टिव पार्ट होगा 70 मार्क्स का, जो कि आपको 84 मार्क्स के पेपर में से करना होगा। मैं पहले एमसीक्यू पार्ट वाली बात कर लूं। एमसीक्यू पार्ट के अंदर आपके पास करीबन 6 क्वेश्चन आने वाले हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन जो होगा वो एएस का क्वेश्चन होगा, और ये पूरा का पूरा 30 मार्क्स कंपलसरी है आपको, इसमें आप नहीं छोड़ सकते, कोई चॉइस नहीं है आपके पास। Question 1 AS question case study का होगा 8 मार्क्स का, जिसमें आपके पास 2 मार्क्स वाले 4 क्वेश्चन आएंगे। क्या वो सारे एक ही एएस के होंगे? जी नहीं, वो अलग-अलग एएस के अंदर से हो सकते हैं, तो इसीलिए एएस का क्वेश्चन कंपलसरी है, करना ही करना है। सेम क्वेश्चन नंबर 2 भी इसी तरह का होगा, AS question case study base 8 marks के अंदर, ये भी 4 पार्ट होंगे और चारों पार्ट अलग-अलग एएस के हो सकते हैं। मतलब कि इन दो क्वेश्चन के अंदर ही कुछ कम एग्जामिनर आपसे करीबन मैं कह सकता हूं कि 8 क्वेश्चन या 8 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पूछने वाला है। सर फिर और क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर जो चैप्टर आएगा वो भी एमसीक्यू क्वेश्चन होगा, लेकिन वो एमसीक्यू किसी चैप्टर से होगा। चैप्टर कौन सा हो सकता है? जो एमसी, जो एमटीपी ने Pattern दिया वो बायबैक का दिया, सीएफएस का दिया, मैं एक और चैप्टर वहां एक्सपेक्ट कर रहा हूं इन्वेस्टमेंट्स का। तो यानी कि ये तीन जो हैं आपके एमसीक्यू बेस 8 8 8, यानी कि करीबन 24 मार्क्स के हो जाते हैं। और उसके अलावा और एमसीक्यू भी आएंगे, बिल्कुल आएंगे। क्वेश्चन नंबर 4, 5 और 6 जो है ये 2 मार्क्स ईच एएस का हो सकता है, चैप्टर का भी हो सकता है। मतलब 2 क्वेश्चन एएस के, एक क्वेश्चन चैप्टर का, ऐसा हो सकता है। 2-2 मार्क्स के होंगे, 3 क्वेश्चन करने होंगे तो 6 मार्क्स ये बन गए। तो 8 के 3, 8 8 मार्क्स वाले 3 और 6 मार्क्स का ये 2 2 2, यानी कि टोटल मिलाकर 30 मार्क्स का ये एमसीक्यू पोर्शन आपका रहने वाला है। और इसके अंदर से देखो कौन सा एएस होगा कौन सा नहीं होगा, इसको लेकर मैं ना ये नहीं बोल सकता कि ये टॉप प्रायोरिटी में ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ये कोई भी बताने की कोशिश आपको करेगा तो सिर्फ वो एक अंदाजा है सबका। मैं भी वो अंदाजा लगा के लिख सकता हूं, लेकिन मैं यहाँ पर वो अंदाजा नहीं लगाना चाहता, क्योंकि बात बच्चे उस चीजों के बात को सच मान के बैठ जाते हैं और फिर बाकी रिविजन नहीं करते और उस वजह से पेपर खराब होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो इसीलिए वो वाला काम नहीं करना है। यहाँ पर आप कोशिश करिए पूरा का पूरा कंप्लीट करने का। और उसके बाद जो सब्जेक्टिव Pattern है आपका, उसके अंदर आपका 84 मार्क्स का पेपर आने वाला है। 70 मार्क्स का आपने अटेम्प्ट करना है, जिसमें क्वेश्चन 1 कंपलसरी होगा और ये क्वेश्चन 1 एएस का क्वेश्चन होने वाला है, 5 मार्क्स का, 5 मार्क्स का और 4 मार्क्स का। 14 मार्क्स में 3 पार्ट आएंगे और तीनों करने हैं, कंपलसरी क्वेश्चन है, ये आपको जरूर करना है, इसे छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। उसके अलावा क्वेश्चन नंबर 2 में 14 मार्क्स के अंदर फाइनेंशियल स्टेटमेंट के क्वेश्चन आने की पूरी उम्मीद है, जिसमें बैलेंस शीट, सिर्फ बैलेंस शीट या फिर balance sheet plus statement और प्रॉफिट लॉस दोनों बनाने के लिए आ सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर थ्री चार मार्क्स का एएस का क्वेश्चन होगा, दस मार्क्स का इंटरनल रिको का हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इंटरनल रिको का क्वेश्चन वहां पे होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फोर फोर्टीन मार्क्स का अमलगमेशन, क्वेश्चन नंबर फाइव फोर्टीन मार्क्स में या फिर सात प्लस सात में या फिर दस प्लस चार में भी हो सकता है, कंसोलिडेशन का क्वेश्चन होने वाला होगा। और उसके अलावा क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो तीन पार्ट में आएगा, चार मार्क्स थ्योरी का, थ्योरी के अंदर चॉइस आ सकती है, चार मार्क्स में एएस का क्वेश्चन फिर से, और छह मार्क्स में ब्रांच। ब्रांच की उम्मीदें छह मार्क्स के ऊपर की नहीं लगाई जा रही हैं, तो छह मार्क्स में छोटा क्वेश्चन जो कि डिपेंडेंट ब्रांचेस से होने के चांसेस हैं, या फिर जो इंडिपेंडेंट ब्रांचेस की एंट्रीज हैं वो हो सकता है, फॉरेन ब्रांच से कन्वर्जन आ सकता है कि हमें ट्रायल बैलेंस को कन्वर्ट कैसे करना होता है। और ये जो क्वेश्चन नंबर टू, थ्री, फोर और फाइव, सिक्स हैं, इसके अंदर से पांच करने हैं। क्वेश्चन वन तो कंपलसरी हो गया और बाकी बचे पांच में से चार आपको करने होंगे। तो इसका मतलब फोर्टीन मार्क्स का पहला और फोर्टीन मार्क्स के बाकी चार, फिफ्टी सिक्स। तो यहां पर, यहां पर हम कह सकते हैं कि इसके अंदर से आपको एक चॉइस मिल रही है एनी फोर क्वेश्चंस करने की। तो ये वाला आपका एग्जाम का Pattern है। इस एग्जाम Pattern को आपने फॉलो किया तो आपका बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कंप्लीट हो जाएगा। पेपर को, Pattern को पूरा इस तरह से फॉलो करने से आपको एक अंदाजा लग जाएगा कि आप अपने एग्जाम में पेपर कैसे करने वाले हैं। और मैं चाहता हूं कि मैं आपको एक और चीज बता दूं कि आपको अपने एग्जाम के लिए लास्ट मिनट में कौन-कौन सी टिप्स फॉलो करनी है, आपको अपने तीन घंटे का पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है, पेपर छूटे ना, क्योंकि मोस्टली आज तक इससे पहले, इस पेपर से पहले हमेशा बच्चों की सिर्फ एक ही दिक्कत रही है कि सर पेपर छूट जाता है। लेकिन मुझे अब लगता है कि अब एमसीक्यू Pattern आ जाने के बाद पेपर छूटने के चांसेस बिल्कुल खत्म हो जाने चाहिए। अगर बच्चे ने सही तरह से पेपर को अटेम्प्ट करने का तरीका फॉलो किया तो उसका पेपर नहीं छूटेगा। और इसी के लिए मैंने अब आप लोगों के लिए एक और नए टिप्स बनाए हैं। पहले भी वो टिप्स को मैंने बच्चों को दिए हैं, लेकिन अब इस बार एमसीक्यू Pattern के लिए अलग से टिप्स बनाए हैं। और प्लीज इसको जितना हो सके बच्चों के साथ शेयर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ, जो भी CA कर रहा है आपकी नॉलेज में उनके साथ शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि इससे बहुत बच्चों का भला हो सकता है। ये ऑर्डर आसानी से कोई फॉलो नहीं करेगा, लेकिन अगर किसी ने फॉलो किया तो वो बहुत सक्सेसफुल होने वाला, ACCOUNTS का पेपर, एडवांस अकाउंटिंग का पेपर बहुत अच्छा होने वाला है। तो लीजिए एक बारी मैं आपको दिखा दूं इस चीज के रिगार्डिंग ये Pattern क्या रहेगा। आपको अपने पेपर को लेकर मैंने इसको बहुत ध्यान से सोच समझकर आपके लिए बनाया है। एग्जाम टिप्स एडवांस अकाउंटिंग के लिए तो फर्स्ट फिफ्टीन मिनट्स का यूटिलाइजेशन कैसे होना चाहिए वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज रहेगी। प्लीज बहुत ध्यान से पढ़िएगा, मेरी बातों को सुनिएगा। Read MCQ portion in shortest way. Read MCQ portion, देखो थर्टी मार्क्स का एमसीक्यू है ना, तो वो शॉर्टेस्ट वे में पढ़ने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले वही पढ़ने हैं। पहले तीस मार्क्स के जो एमसीक्यू क्वेश्चन है वही पढ़ने हैं पहले। सर कैसे पढ़े उन्हें? सबसे अच्छा तरीका, उस एमसीक्यू की लास्ट लाइन पढ़ लीजिए।
उस एमसीक्यू की लास्ट लाइन पढ़ लीजिए, पूरा एमसीक्यू पढ़ने का टाइम बच जाएगा। Sir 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 case study base आएगा तो कैसे करेंगे? बेटा केस स्टडी वाला पढ़ने के लिए मना कर रहा हूं। बी पॉइंट ध्यान से पढ़ो, mark the order of MCQ, prefer करो क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 5 और क्वेश्चन नंबर 6। जो पहला 30 मार्क्स का सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव पार्ट है ना एमसीक्यू वाला, उसके अंदर क्वेश्चन नंबर 4, 5, 6 दो दो मार्क्स वाले हैं, उन तीनों को पहले पढ़ना है और उन तीनों के अंदर से भी लास्ट लाइन पहले पढ़नी है, ताकि आपको क्वेश्चन पढ़ते ही समझ में आ जाए कि आपसे क्या मांगा गया है और आपका वो एएस वाला क्वेश्चन जो आया होगा एमसीक्यू का वो कितना स्ट्रॉन्ग पार्ट है। तो इसीलिए अगर आप क्वेश्चन नंबर 4, 5, 6 को सबसे पहले पढ़ेंगे तो आपको पढ़ते ही पता होगा जी मुझे आता है या नहीं आता है, उसके बेसिस पर आप उसको करने का ऑर्डर मार्क करेंगे कि मैं 4, 5, 6 करने वाला हूं या नहीं करने वाला। और फिर उसके बाद फिर क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 2 और क्वेश्चन नंबर 1 पढ़ना। क्वेश्चन नंबर 3 जो है चैप्टर बेस्ड एमसीक्यू होने वाला है, वो इजी होगा, आपको आता होगा, बायबैक से होगा, इन्वेस्टमेंट से होगा, सीएफएस से होगा, तो वो आपको इजीली मिल जाएगा और वो आपके चारों सही होने वाले हैं। तो यानी कि दो दो मार्क्स के 3, 6 और 8 मार्क्स का वो 14 मार्क्स आपके मुश्किल से 15 मिनट में कवर हो जाएंगे, मैक्सिमम 20 मिनट में कवर हो जाएंगे 14 मार्क्स आपके ये वाले। समझ रहे हैं आप पार्ट को, Pattern समझिए करने का करना Pattern क्या रहेगा। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 और क्वेश्चन नंबर 1, अगर आप कंफर्टेबल हो एमसीक्यू के स्टडी बेस को लेकर तो करना क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 1, वरना नीचे आ जाइए, सी पॉइंट पढ़िए, रीड इजी योर बेस्ट या फिर स्मॉल वेटेज क्वेश्चंस। एग्जाम्पल के लिए 4 मार्क्स वाले, 7 मार्क्स वाले या 10 मार्क्स वाले। क्वेश्चन नंबर 1 और 2 नहीं पढ़ना है, वहां पर भी क्वेश्चन नंबर 1 और 2 नहीं पढ़ना है। 1 जो है वो कंपलसरी एएस क्वेश्चन है, वो तो आपको एनी हाउ करना ही होगा ना, तो उसको पहले पढ़ने का कोई फायदा नहीं है, वो तो आपको करना ही पड़ेगा अल्टीमेटली। क्वेश्चन नंबर 2 क्यों नहीं पढ़ना? क्योंकि क्वेश्चन नंबर 2 होगा कंपनी फाइनल ACCOUNTS का बैलेंस शीट वाला क्वेश्चन, वो भी आपको पहले नहीं करना है। तो आपको पढ़ने कौन से हैं, 4, 7, 10 वाले ना। तो क्वेश्चन नंबर 3 में कोई छोटा क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन नंबर 4 में मिल सकता है, 5 में मिल सकता है, 6 में मिल सकता है। तो क्वेश्चन नंबर 3, 4, 5, 6 इनमें से निकालिएगा। एंड डू नॉट रीड, देखो साफ साफ लिखा है 14 marks question in first 15 minutes, 14 marks वाला क्वेश्चन पढ़ना ही नहीं है आपने, उसे पढ़ने में सिर्फ टाइम वेस्ट करना है, उसे बिल्कुल मत पढ़िएगा। और फिर ऑर्डर मार्क करिएगा 3, 4, 5, 6 में से कौन सा पहले करना है, mark the order of question. ये 4 स्टेप 15 मिनट में अगर आपने लगा लिए तो पहले 15 मिनट आपका पूरा पेपर अच्छा बनाने वाले हैं। इस 15 मिनट में शायद हो सकता है कि आप पूरा ना पढ़ पाए, आप ए और बी को ही पूरा कर पाए, और अगर आपने ए बी सी डी चारों पूरे कर दिए तो समझ लीजिए आपका पेपर बेस्ट होने वाला है, आप पेपर में 90 प्लस जाने वाले हैं, क्योंकि ये पेपर का पार्ट आपका पूरा पेपर अटेम्प्ट करवाएगा। सर अब हमें पेपर का ऑर्डर समझ में आया, करना क्या होगा? करना यह होगा जी, आप पहले एक घंटे में use first hour carefully and complete your MCQ best selection, और दूसरा चैप्टर में से और एएस क्वेश्चन में जो बेस्ट सिलेक्शन आपने किया था, और कम से कम कोशिश कीजिएगा 30 मार्क्स कम से कम कंप्लीट करने हैं आपने, आपने ज्यादा कर लिए तो बहुत अच्छा होगा। एमसीक्यू के साथ पूरा ऑप्शन है कि आप 40 तक पहुंच सकते हैं।
बट करना वही जो आपका बेस्ट सिलेक्शन था एमसीक्यू के अंदर से भी और चैप्टर और एएस के अंदर से भी, वो वाला बेस्ट सिलेक्शन आपने उठाना है और उसके बेसिस पर आगे चलना है। जैसे आपने 30 मार्क्स का कर लिया, 40 मार्क्स का कर लिया, आपके अंदर एक अलग ही कॉन्फिडेंस होगा पेपर को लेकर अब। और अब जो आपका सेकंड आवर होगा, उस सेकंड आवर के अंदर आप कंप्लीट करिए अपना वो कंप्लीट कंपलसरी क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर 1 था सब्जेक्टिव के अंदर से, और फिर आइएगा कंप्लीट करने के लिए 14 मार्क्स का क्वेश्चन या कोई एक्स्ट्रा एएस क्वेश्चन जो करीबन 33 मार्क्स कवर कराएगा। 14 मार्क्स का कंप्लीट कंपलसरी क्वेश्चन एएस वाला, 14 मार्क्स का company final accounts, amalgamation, consolidation, जो भी आपको अच्छे से आता हो वो करिएगा, अच्छे से जो आता हो वो करिएगा पहले, ध्यान रखना। और प्लस कोई एएस क्वेश्चन 5 मार्क्स में वो, तो करीबन 33 मार्क्स तक का आप यहां पे भी सेकंड आवर में कंप्लीट कर लेंगे। तो 30 और 33 कितना हो गया, 63 मार्क्स आपने पहले 2 घंटे में कंप्लीट कर लिया। और अब बचा हुआ पार्ट आपकी स्पीड बढ़ चुकी होगी, आप बहुत अच्छे से पेपर को कॉन्फिडेंस के साथ कर रहे होगे, आपको पता है कि आपका 50-60 मार्क्स पक्का हो चुका है एग्जाम के अंदर। और अब बचे हुए थर्ड आवर में आपने कंप्लीट करना है रिमेनिंग पार्ट 37 मार्क्स वाला with your best portion in preference. अभी भी वही पहले करना जो आपका बेस्ट निकलता है आपका, आपको लगता है जी मैं इसमें अच्छा कर सकता हूं, मैं बाकी वाले से इसमें बेटर कर पाऊंगा, तो मैं वही वाला चूज करूंगा। और ध्यान रखना पेपर 100 मार्क्स का अटेम्प्ट करना है, नो डाउट, ये हमेशा होना चाहिए, लेकिन हमेशा अपनी कंसिडरेशन रखनी है क्वालिटी के ऊपर। क्वांटिटी पूरा भरने से बेटर रहेगा क्वालिटी करी जाए, अच्छे से किया जाए पेपर और कोई बिल्कुल दिक्कत ना आए। तो इसीलिए जरूरी है पेपर का ऑर्डर प्रॉपर तरीके से मार्क होना, रेफरेंस सही से होना। और बच्चों मैं मानता हूं ऐसा कि पेपर होपफुली बहुत ईजी आने वाला है, लेकिन अपनी प्रिपरेशन में कमी ना रखें। मैंने एक फ्रेमवर्क की वीडियो ऑलरेडी डाली हुई है टेलीग्राम चैनल के ऊपर, नहीं देखी है तो जरूर जाके देख लीजिए। 5 मार्क्स की थ्योरी वहां से जरूर मिलेगी, 4 मार्क्स में थ्योरी वहां से मिल सकती है, लेकिन वो आएगी जरूर। तो प्लीज बच्चों, जय माता दी, ऑल द वेरी बेस्ट मेरी तरफ से आप सबको। आप लोगों ने ऑलरेडी बहुत मेहनत की हुई है और बस अब जाकर अपना पेपर उसको अच्छे से करके आइए और कोशिश कीजिएगा सिली मिस्टेक्स को अवॉइड कीजिएगा। बच्चों से सिर्फ गलती यही होती है कि वो सिली मिस्टेक्स बहुत करके आते हैं, तो कोशिश करिए कि सिली मिस्टेक्स कम से कम हो और अपना बेस्ट लेकर आए। आपके पेरेंट्स आपके CA बनने का बहुत बेसब्री से भी इंतजार कर रहे हैं, तो आप लोग अपनी पूरी मेहनत से वहां पर जाकर पेपर करिएगा। ठीक है बच्चों, थैंक यू सो मच। अपना पेपर कंप्लीट होने के बाद हमें इस नंबर पर अपना फीडबैक देना ना भूलें। हमारी तरफ से आपके लिए जो जो एफर्ट्स रहे उनके लिए एक अच्छा सा फीडबैक हमें जरूर दीजिएगा। Thank you so much, all the very best, जय माता दी, बाय बाय।